Hello everyone, a very warm welcome to Look Gorgeous आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी स्किन ब्राइटनिंग और स्किन ग्लोइंग का फेस पाक हम कैसे बना सकते हैं जो कि स्किन ब्राइटनिंग में भी हल्ग करता है, ब्लेमिश दूर करता है स्पोट स्टूर करता है, एंटी एजिंग है, ग्लोइंग स्किन के लिए, ब्राइटनिंग स्किन के लिए बहुत एफेक्टिव है और ये जो पाक है, ये लोग और जे सब्सक्रिप्शन बॉक्स जून 2017 के बॉक्स में आड़िद है अगर आप इस बॉक्स को खरीदने में इंटरस्टेड हैं, तो प्लीज आप नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए ये फाइफिटी रुपीज का बॉक्स है, अफॉरडबल मेकप है इसमें और ये पैक होगा और अफॉरडबल मेकप इंजिया, इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अफॉरडबल मेकप खरीदने के लिए, तो सबसे पहले मैंने हाँ इंग्रीडियन्ट लिया है मसर की दाल जो की ओरेंज कलर की दिखती है, और फिर उसको हमने अच्छे से पीस लिया है आप चाहें तो बाहर से पिसवा सकते हैं, और फिर इसके बाद हमने लिया है बेसन इसके बाद अगला इंग्रीडियन्ट चु लिया है, वो है मुलतानी मिट्टी और फिर लास्ट इंग्रीडियन्ट जो की हमारा चौथा इंग्रीडियन्ट है, वो है चावल जिसको हमने बारीक पिसवा लिया है फिर हमें एक बरतन चाहिए जिसमें मैं एक चम्मच चावल का आटा डाल रही हूँ चावल क्या करता है, चावल हमारे स्किन को ब्राइट करने में हल्प करता है, ये टोनर का काम करता है, स्किन के पोर्स को ये ओपन पोर्स को बंद करने में हल्प करता है, ब्राइटनिंग एफेक्ट देता है, चहरे को अच्छे से साफ करता है और skin को एक दो shade light करने में help करता है तो आपके dark spots वगेरा जो है चावल से वो ठीक हो जाते है Next ingredient हमने लिया है एक चम्मच बेसन बेसन क्या करेगा? बेसन hair removal का भी काम करता है चहरे को अच्छे से अंदर से साफ कर देता है और चहरे को निखारने में एक glow देने में help करता है तीसरा ingredient जो हमने लिया है वो है एक चम्मच पिसा हुआ मसर की डाल ये क्या करेगा? ये भी pore tightening में help करता है, skin tightening में help करता है ये सबी ingredients जो हैं ये anti-aging है और साथ की साथ मसर की डाल दाग धब्बे दूर करने में मदद करता है चहरे को बहुत ही bright और glowing बनाता है मसर की डाल और दूद का पाक जो है वो बहुत ही famous है उससे चहरा बहुत ही सुन्दर हो जाता है ये जो face pack में बना रही हो ये body pack के तरह से भी use हो सकता है स्क्रबिंग की तरह से भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते है तो इससे जहां पर भी हम लगाएंगे वो area जो है वो clean होगा साफ होगा दाग धब्बे जो है वो दूर होंगे चौथा ingredient जो हमने लिया है वो है मुलतानी मिट्टी मुलतानी मिट्टी एक अच्छा base देगी इस face pack को oil control में help करती है acne को prevent करती है और लंबे समय तक हम उलतानी मिट्टी का use करते हैं चहरे पर तो बहुत ही अच्छे से हमारा चहरा साफ सुन्दर और glowing बन जाता है तो basically ये जो pack है skin brightening glowing effect के लिए है face and body pack है और साथ की साथ skin whitening में भी ये help करता है आपको इसे हफते में एक से दो बार इस्तेमाल करना है करते रहिए हमेश्या के लिए ऐसा कुछ नहीं है कि आप सिर्फ एक महीना कर सकते है या दो महीना कर सकते हैं 15 साल से उपर है आपकी उमर तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं लड़के लड़किया सबी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी dry skin है तो आप दो चमच दूद में मिला के इस्तेमाल कीजिए normal skin है आपकी तो आप पानी दूद रोज वाटर दही कुछ भी एक चीज ले सकते हैं मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं मेरी skin oily है combination है तो मैं यहाँ पर दही का इस्तेमाल कर रही हूँ मैंने एक चमच दही लिया है दही भी आंटी टान का काम करती है एक चमच दही में मैं यहाँ पर एक चमच यह वाला पाक मिला रही हूँ इसके लिए मैं इसमें एक चमच पानी भी मिलाओंगी। अब अन्दाजे से पानी दही दूच जो भी है उसको मिला सकते हैं। बॉडी पाक जो है वो बन के तयार है। यह इस तरह से दिखाई देगा हाथ पे लगने के इसे लगाते वक्त चार पांच मिनट के लिए आप स्क्रब कर सकते हैं। इसके बाद आप 10 मिनट के लिए लगा करके छोड़ दीजिए। उसके बाद आप तोलें। हफ़ते में दो दिन इस्तेमाल करें। और इसके बाद आप डिफरेंस देखेंगे आपकी स्किन जो है ब्राइट हो जाएगी। ग्लो करने लगेगी। बहुत ही जादा साफ नजर आएगी। कोई blemishes और spots है तो वो हलके होने दिखाई देगे आपको। और आप पहले ही इस्तेमाल में फर्क देखेंगे। बहुत ही सुन्दर निकार दिखाई देगा। और आप जैसे जैसे धीरे धीरे इस्तेमाल करते रहेंगे दो हफते बाद एक महीने बाद आपको अच्छा सा डिफ्रेंस दिखाई देगा। आपके लिए ओवर ओल यह बहुत अच्छा रहेगा। आगे के लिए अंटाई एजिंग रहेगा, अंटाई रिंकल रहेगा। ग्लो करेगी आपके स्किन ब्राइट हो जाएगी और एक दूश शेड्स आपका लाइट हो जाएगा स्किन का और जहां पर भी आपके डार्क स्पोट्स हैं वो कम हो जाएंगे। अगर आपको लुग का और चे सब्स्रिप्शन बॉक्स लेना है और मुझसे मेकप खरीदन है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं कुछ हेटर्स हैं जो कमेंट करते हैं कि सेल की वडियोस बनाने का कोई फायदा नहीं है मैं यहाँ पर किसी को फोर्स नहीं कर रहे हूं कुछ भी खरीदने के लिए अगर आपको पसंद आए अगर आप चाहें मुझसे कुछ खरीदना तो ही आप खरीदे मिरको कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आप नहीं खरीदते हैं तो सिर्फ आपकी मर्जी है